उत्राखन में सडग हाथ से थमने का नाम नहीं ले रहे हैं वहीं ताजा मामला पिथोड़ागड का है जहां पिथोड़ागड लोहागाट रास्टिय राजमार्ग पर स्कूली रैली में शामिल एक छात्र को बेकाबू केंटर ने रौंद दिया जिसमें छात्र की दर्दनाक मौत हो गई प्राप्त जानकारी के मुताबिक प्राथमिक विद्याले गैरी में कक्षा 5 में छात्र हिमानसु सिंग, पुत्र हरी सिंग, उम्र 11 साल शनिवार को स्कूल गैरी में जा रहा था वहीं सुबह विद्याले द्वारा जब तिरंगा रैली निकाली गई तो इसी दोरान पिथोलागर डांक पारसल ले जा रहे केंटर ने छात्र को मल्ला बापरू के पास रौंद दिया जिसमें छात्र की मौके पर ही मौत हो गई वहीं इस घटना से आकरोसित लोगों ने राजमार्ग पर जाम लगा दिया सूचना मिलते ही पुलिस मौके पर पहुँची और शव को लोहा घाट ले कर गई घटना के बाद से फरार चालक को घाट से गरफतार कर लिया गया है उत्राखन की ब्रेकिंग न्योज के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें धन्यवाद